राजस्थान में इस साल विधान सभा चुनाव होने हैं लेकिन सत्तारूर कॉंग्रस पार्टी के विधायकों और मंत्रियों पर मामले दर्ज होने से आने वाले चुनावों में इसका खास असर देखने को मिलेगा फिलहाल के दिनों में प्रदेश के मुख्यमंत्रिया शोक गहलोत के नस्दीकियों के खिलाब भी मामले दर्ज हुए हैं इन में मुख्यत मुख्यमंत्री के सलाकार और नवलगरसिक कॉंग्रिस से विधायक राजकुमार शर्मा पर भी एक मकान पर कब्जा करने के मामले में जैपूर के गांधी नगर थाने में मामला दर्ज हुआ था इसी प्रकार जमीन से जुड़े मामले के चलते एक व्यक्ती ने जैपूर के सुभाज चौक थान अप छेतर में आत्महत्या करने वाले व्यक्ती का नाम रामप्रसाद मीना है मृतक ने सुसाइड नोट लिखकर राजस्थान सरकार में कैबिनेट मंत्री महेश जोशी पर गंभीर आरोप लगाया है मृतक के भाई ने इस मामले में मंत्री महेश जोशी पर भाई को आत्महत्या के लिए उच्साने का आरोप लगाया है मृतक के परीजन अपनी मांगों को लेकर शफ के साथ ही धरने पर बैट गए है मंत्री से जुड़ा हुआ मामला होने के कारान अब सियासत भी गर्मा गई है विपक्षी सांसत की रोडी लाल मीना भी धरना स्थल पहुचे और परिवार के लोगों को सांतावना दी परिवार के लोगों की मांग है कि मृतक के परिवार से किसी एक कुस सरकारी नौकरी दी जाए और एक करोड का मुहाबजा दिया जाए इसके बाद ही यहां से शब उठाये जाएगा दोशी सबसे महें महें जोशी है वहां गये थे हाथ जोड़े पाउं पकड़े तो उन्होंने बस तक्का देके बगए दिया रभगों यहां से लिखके दिए चला जाओ उसका तो परमिशन मांगते हैं और उसका पांच मंजिल बन गया इसकी परमिशन हो होगो का करिव हमारी स्रेफ एक मांग है महें जोशी को फाजी पर चड़ाओ और मेरे पापो को न्याय दिलाओ और हमारी कोई मांग नहीं है वह जमीन के लिए का है वह जमीन हमारी और हमारी रहेगी 70 साल से मेरे दादजी पूरी कमा इसमें लगा तो आप कैसे छोड़ सकते हैं मेरा मेरे भीया को बहुत परेशान किया है बहुत वोग किया है टोर्शर किया है जब जाकिया अज मेरे भाई ने मुझे नियाए अभी तेरा तारी को जाकिया है महीं जोशी के पास तो मेरी माता जी भी गई ती मेरी बती जी गई मेरे सारा परिवार गया था हमारा उन्होंने दोटने तो जब जाने दूदी तो हम ने माता, जिनों के पैर वाजब में उन्हों पुला कि तुम मेरे मेरे पेरों में कैसे हाथ लगाए, तुम तो निजात गयो ऐसे बोला उन्होंने, क्यों बोला वही और लाथ मारी माको देश और दुनिया की हर बड़ी हबर के लिए सबस्क्राइब करें नवतेश टीवी और पलपल के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबारा ना खोलें क्योंकि आपके खबरों का भरोसिमन साथ ही है नवतेश टीवी